भारत छोडो आंदोलन महात्मा गांधी द्वारा भारत छोडो आंदोलन 1942 में दुवितिय विश्व यूद्ध में लड़ने के लिए भारतिय सेनिकों को भेजने के विरोध में शुरू किया गया था और अंग्रेजों से भारत की ततकाल सोतंतरता की मांग की थी भारत छोडो आंदोलन को समर्थन मिला जब कॉंग्रेजों के बीच बाच्ची विफल हो गई थी भारतियों से एक स्वतंतर राष्टर के रूप में कार्य करने और अंग्रेजों के आदेशों का पालन न करने का आग्रक किया गया गांधी और अन्य वरिष्ट कॉंग्रेस नेताओ को जेल में डाला गया था पूरे देश में बड़े पैमाने पर विद्रो प्रदर्शन हुए जिसके बाद हमले तोड़ फोड़ और हिंसा हुई मुस्लिम लीग ने अंग्रेजों के लिए अपना समर्तन घोशित किया और ऐसा करके इसलाम के संदेश को स्वतंत्र रूप से फैलाने में सक्षम थे अंग्रेजों ने विरोध के उत्तर में सामूहिक गिरफतारियां की भारी जुर्माने लगाए और हवाई जहाच से बॉम भी गिराए विद्रोही आंदोलन ने स्वतंत्रता हासिल करने के लिए हिंसा का सहारा लिया था जो अब गांधी के अहिंसा के सिदान्तों के खिलाब काम कर रहा था इस वज़े से आंदोलन नेत्रुत्व हीन हो चुका था और अगले साल तक खत्म हो गया 1946 में शाही भारतिय नौसेना ने हरताल की और भारतिय नाविकों ने भी बगावत की हरताल पूरे भारत में फैल गई और भारतियों ने इसका पूरा समर्थन किया जल्द ही वायू सेना और स्थानिय पुलीस बल इसमें शामिल हो गए अब और भी अधिक दंगे और विद्रो हुए